आप सभी का स्वागत है Competition Community के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर, जहां पर हम लोग अपना राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय Current Affairs की सीरीज को फर्दर कंटिन्यू करेंगे। और 4 अक्टूबर से लेकर 10 अक्टूबर की जितनी भी महत्वपूर्ण राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय घटना है वो सब हम लोग इस एक वीडियो के माध्यम से देखने वाले हैं। मैं आपको ये भी बता दूं, आज से हमने इसमें एक नई चीज भी शुरू की है, क्वेश्चन ऑफ the day. तो जो भी हमने प्रीवियस क्लासेस में Current Affairs किया है उनसे संबंधित एक क्वेश्चन ऑफ the day आपको दिया जाएगा, एक क्वेश्चन जिसका आंसर आपको देना है। इससे आपकी तैयारी और अच्छी होगी क्योंकि आपका भी रिविजन हो जाएगा और लिखोगे, जितना लिखोगे उतना ज्यादा याद भी होगा। और दूसरी बात, हम भी मोटिवेट होंगे कि टू वे इंटरेक्शन हो रहा है, यानी जो हम चीज आप तक पहुंचा रहे हैं आप भी उतना ही हमको रिटर्न कर रहे हो। कैसे रिटर्न कर रहे हो? सही जवाब देके। तो हमको भी खुशी होगी कि कितना टू वे इंटरेक्शन है, बच्चा भी पार्टिसिपेट कर रहा है और आपका तो रिवीजन है, ऑब्वियस सी बात होगा ही। अच्छा, वो क्वेश्चन ऑफ the day तो अंत में आएगा, पहले हम लोग लास्ट क्लास के Current Affairs को जल्दी से रिवाइज कर लें, फिर हम लोग नया Current Affairs 4 से 10 अक्टूबर के बीच का भी देखेंगे। तो तेजी से रिवाइज करते हैं। तो लास्ट क्लास का पहला क्वेश्चन था, 20 सितंबर 2022 को निम्नलिखित में से किसे पीएम केयर्स फंड का ट्रस्टी बनाया गया है? पीएम केयर्स फंड 27 मार्च 2020 को प्रधानमंत्री मोदी साहब क्यों बनाया गया? तो प्रधानमंत्री मोदी साहब ने 27 मार्च 2020 को इसको इसलिए बनाया कि कोरोना महामारी से निपटना है और लोगों को मोटिवेट किया गया था कि भाई आप इसमें डोनेट करो, बहुत सारा पैसा, इसमें बहुत सारे लोगों ने डोनेट भी किया। उसके बाद सरकार ने अलग-अलग दिशाओं में किट, मास्क वगैरह वगैरह, वेंटिलेटर में इस पैसे का इस्तेमाल किया था। लेकिन अब हम देखते हैं कि क्योंकि कोरोना महामारी अब कम हो गई है, अब हम देख रहे हैं कि संकट जितना लेवल था वो कम हो गया है और इसलिए अब पीएम केयर्स फंड को अलग जगहों पर इस पैसे का इस्तेमाल करना है। तो एक ट्रस्ट बना दिया गया और अब इस कौन लोग हैं जो उसके ट्रस्टी बनाए गए, कौन देखभाल करेंगे इस पैसे का? तो 3 लोग देखभाल करेंगे। रतन टाटा साहब भी देखभाल करेंगे, केटी थॉमस साहब भी देखभाल करेंगे और करिया मुंडा भी। तो इसलिए इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या है? उपरोक्त सभी। केटी थॉमस पूर्व न्यायाधीश हैं, रतन टाटा साहब को तो आप सब जानते हैं, केटी थॉमस पूर्व न्यायाधीश और करिया मुंडा साहब जो है वो डेप्यूटी स्पीकर लोकसभा के रह चुके हैं, है ना, तो उपाध्यक्ष लोकसभा के रह चुके हैं। चलें नेक्स्ट क्वेश्चन क्या देखा था, हाल ही में कौन नॉर्थ चैनल पार करने वाला एशिया के पहले पैरा स्विमर बन गए? याद कीजिए, मैंने आपको नॉर्थ चैनल के बारे में पूरी बात बता दी। जो नॉर्थ चैनल है वो स्कॉटलैंड और आयरलैंड के बीच में 21 किलोमीटर की लंबाई है। नॉर्थ चैनल यानी उत्तरी चैनल इसको बोलते हैं और इसको पार करने वाले पहले दिव्यांग, है ना, पैरा स्विमर मतलब दिव्यांग स्विमर है ना, तो दिव्यांग खिलाड़ी कौन बन गए हैं? मध्य प्रदेश के सत्येंद्र सिंह लोहिया साहब। इनके बारे में भी हमने बात कर ली थी। Next question, e commerce company Amazon ने भारत में कहां अपना पहला सौर ऊर्जा संयंत्र किस राज्य में स्थापित करने की घोषणा की है? तो हमने बोला राजस्थान में स्थापना करने की अमेजॉन ने बात की। 420 मेगावाट का ये सोलर प्लांट होगा, अमेजॉन का है, कंपनी का खुद का प्राइवेट ये सोलर पावर प्लांट होगा। अमेजॉन के संस्थापक कौन है? तो हमें मालूम है जेफ बेजोस हैं। और कौन है इसके करंट सीईओ? तो एंडी जेसी हैं। इनके बारे में भी हमने बातचीत कर ली थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे।
22 सितंबर 2022 को नौसेना प्रमुख एडमिरल आर हरि कुमार ने स्वदेशी diving support vessel INS Nipun को कहां पर लॉन्च किया? तो लास्ट क्लास में हमने देखा था कि आईएनएस निपुण और आईएनएस निस्तार, इन दो जहाज़ों को जो भारतीय जो आपका हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड है, हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड जो कि विशाखापट्टनम में है, उसने इन दोनों को बनाया और फिर इसको नौसेना को सौंप दिया गया है। अब इसका काम क्या है? Deep ocean mission. तो मैंने आपको बताया था समुद्री तल में बहुत सारे ऐसे खनिज मौजूद हैं और बहुत सारे ऐसे नए नए मॉलिक्यूल मौजूद है जिनके बारे में आज तक हमको जानकारी नहीं है, और वो औद्योगिक इस्तेमाल साथ साथ उनका इस्तेमाल मेडिकल फील्ड में भी किया जाएगा। बहुत सारे डिसीजेज जो बीमारियां उसका सोल्यूशन वहीं समुद्री तल पर छुपा हुआ है, इसलिए हमने बात की थी कि निस्तार और निपुण को बनाया गया है इस काम के लिए। हाल ही में आरईसी को महारत्न कंपनी का दर्जा किया गया। भारत में कितने महारत्न कंपनियां हैं? तो महारत्न भारत में कितने हो गए? बारह कंपनियां हैं। आरईसी मतलब रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कॉर्पोरेशन, और ये बारहवीं महारत्न कंपनी हो गई। तो मैंने आपको बताया था जो अच्छी सरकारी कंपनियां होती हैं उनको तीन कैटेगरी में रखते हैं, महारत्न, नवरत्न और मिनी रत्न। महारत्न कंपनियां 5000 करोड़ रुपए तक निवेश कर सकती हैं कहीं पर भी बिना सरकारी मंजूरी के। इसके अलावा जो नवरत्न कंपनियां हैं वो 1000 करोड़ रुपए तक निवेश कर सकती हैं, जबकि जो मिनी रत्न कंपनियां हैं वो 500 करोड़ तक निवेश कर सकती है बिना सरकारी मंजूरी के। और अभी कितनी महारत्न हो गई? बारह। आरईसी रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कॉर्पोरेशन, इसमें नई एंट्री है, ये नई जुड़ी है। हाल ही में भारत और अमेरिका के तट रक्षक बलों ने कहां पर संयुक्त एक्सरसाइज अभ्यास का आयोजन किया है? तो हमने बात कर ली थी चेन्नई में आयोजन किया है। अभ्यास क्या है? तो भारत और यूएसए के जो तट रक्षक हैं, है ना, इंडियन कोस्ट गार्ड है, उनका उनका ये एक्सरसाइज है। इसको क्या नाम दिया गया? अभ्यास नाम है इसका, है ना। अच्छा, मैंने आपको ये भी बताया था, एक है युद्ध अभ्यास। युद्ध अभ्यास क्या है? भारत और अमेरिका की जो थल सेना है, क्योंकि युद्ध है तो थल सेना का अभ्यास जो होता है, एक्सरसाइज जो होती है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? युद्ध अभ्यास। तो युद्ध अभ्यास एक मिलिट्री एक्सरसाइज है इंडिया और यूएस के थल सेना यानी आर्मी जो है उसकी। अच्छा, एक मैंने आपको वज्र प्रहार भी लास्ट क्लास में बताया था। वज्र प्रहार क्या है? इंडिया और अमेरिका के जो स्पेशल फोर्सेज हैं उनकी जो एक्सरसाइज होती है उसको क्या बोलते हैं? वज्र प्रहार। और ये केवल अभ्यास अगर आएगा तो अभ्यास क्या है? जो भारत और अमेरिका की जो तट रक्षक है, इंडियन कोस्ट गार्ड जिसको कहते हैं, उनकी एक्सरसाइज। चलो, किस देश ने प्राथमिक स्वास्थ्य देखभाल पर WHO special programme पुरस्कार 2020 जीता है? तो किसने जीता है? इसका सही जवाब क्या है? तो भारत ने जीता है। मैंने आपको बताया था WHO जो है उसने भारत को हाइपरटेंशन में बहुत अच्छा काम करने के लिए, यानी हाइपरटेंशन कम करने के लिए, हाई ब्लड प्रेशर में हाइपरटेंशन होता है उसको कम करने के लिए, क्योंकि इंडिया ने बहुत अच्छा काम किया इसलिए WHO special programme पुरस्कार दिया है। WHO का मुख्यालय कहां पर है? जेनेवा स्विट्जरलैंड में मुख्यालय मौजूद है। किस राज्य सरकार ने भारत के पहले डुगोंग कंजर्वेशन रिजर्व को अधिसूचित किया है? तमिलनाडु ने अधिसूचित किया है।
जो डिगोंग होता है वो क्या होता है, उसको समुद्री गाय यानी सी काऊ बोलते हैं, बहुत शांत जानवर होता है और मैमल यानी स्तनधारी होता है। और पाक बे, ये जो पाक बे है यहीं पर तमिलनाडु ने, जो इंडिया और श्रीलंका के बीच में, यहीं पर क्या हुआ है, यहीं पर डुगोंग को कंजर्वेशन करने के लिए रिजर्व तमिलनाडु ने अधिसूचित किया है। नेक्स्ट, हाल ही में कौन हॉकी इंडिया के अध्यक्ष चुने गए हैं? तो दिलीप तिर्की साहब चुने गए हैं हॉकी इंडिया के अध्यक्ष, ये उड़ीसा के हैं। मैंने आपको इनकी इंटरेस्टिंग कहानी बताई थी, ये पहले तो इंडिया टीम से एक समय पर कैप्टन भी रह चुके हैं और अभी जब इनका नाम आया तो दूसरे राज्यों ने अपने अपने नामों को वापस ले लिया। जब इनका अध्यक्ष बनने का नाम ओडिशा सरकार ने रखा तो दूसरे राज्यों ने जो अपने अपने नाम प्रस्तावित थे वो वापस ले लिए, जो दिखाता है कि कितनी इनकी पॉपुलैरिटी, कितना लोग इनको लोकप्रियता थी कि लोग इनको इतना मानते हैं कि दूसरे स्टेट्स ने अपना राज्य का नाम वापस ले लिया। अच्छा, यहाँ पर मैं COCO यूपीएससी चैनल की भी बात करूं तो COCO यूपीएससी चैनल आप सभी का जो प्यार मेन चैनल को मिला उस प्यार को आप COCO यूपीएससी चैनल पर भी दिखा। यहाँ पर आपको डिटेल्ड एनालिसिस, अलग अलग जो नेशनल इंटरनेशनल जो मुद्दे होते हैं डिटेल्ड एनालिसिस, जैसे ये वीडियो जो है इसमें हम लोग एमसीक्यू फॉर्म में बहुत सारे क्वेश्चन देख रहे हैं, लेकिन जो आपकी डिटेल्ड एनालिसिस किसी एक टॉपिक पर होता है वो COCO यूपीएससी पर होता है, तो बिल्कुल उसको भी वो प्यार दिखाएं जो आपने मेन चैनल को दिखाया। हाल ही में किसे एशियन पाम ऑयल, अच्छा मैं ये भी बता दूं हॉकी विश्व कप 2023 कहां होगा? भारत में होगा, ओडिशा में, है ना। अच्छा, हाल ही में किसे एशियन पाम ऑयल अलायंस का पहला अध्यक्ष चुना गया है? तो मैंने बताया था अतुल चतुर्वेदी। ये क्या है, एशियन पाम ऑयल अलायंस क्या है? तो ऐसे पांच जो पाम ऑयल को आयात करते हैं देश, बड़े बड़े देश, जिसमें सबसे बड़ा आयातक पूरी दुनिया में पाम ऑयल का भारत है, तो ऐसे पांच देश हैं, है ना, उसमें पाकिस्तान भी शामिल है, श्रीलंका भी शामिल है। तो इन देशों ने एक अलायंस बनाया है और इनका काम क्या है, इनका काम है कि भाई अगर हम ग्रुप में रहेंगे, यूनिटी में रहेंगे, तो निश्चित रूप से हम ज्यादा अच्छे तरीके से बार्गेन कर सकते हैं, मोल भाव कर सकते हैं। किनसे? बेचने वालों से। तो बेचने वालों से हम मोल भाव अच्छे से करेंगे अगर हमारा खुद का एक एसोसिएशन होगा। तो उसी एसोसिएशन में हमने देखा अतुल चतुर्वेदी साहब अब इसके पहले चेयरमैन बन गए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, हाल ही में किसने e learning platform Bharat Vidya का शुभारंभ किया? निर्मला सीतारमण। भारत विद्या प्लेटफॉर्म क्या है? तो भारत विद्या जो प्लेटफॉर्म है वहां पर भारतीय इतिहास, भारतीय दर्शन, जैसे कालिदास साहब, महाभारत, वेद, इन सब की शिक्षा दी जाएगी। पेड कोर्स भी होंगे, फ्री कोर्स भी होंगे। निर्मला सीतारमण जी ने इसका हाल ही में इनॉग्रेशन किया है। भारत विद्या पोर्टल, भारत के बारे में पूरी चीज, भारत की संस्कृति, इतिहास, दर्शन सब पढ़ाया जाएगा यहाँ पे। चलो नेक्स्ट बात करें तो लास्ट क्वेश्चन हमने देखा था, किस राज्य ने बेटियों की सुरक्षा के लिए हाल ही में हमर बेटी हमर मान अभियान शुरू करने की घोषणा की है? छत्तीसगढ़ ने घोषणा की है। हमर बेटी हमर मान जो योजना है वो यहाँ पर हम देखते हैं कि जो लड़कियां हैं उनको स्कूल कॉलेज में जा जाकर जो महिला अधिकारी हैं वो बताएंगी कि भाई गुड टच बैड टच क्या होता है, यौन शोषण, साइबर क्राइम, इन सब के बारे में अवेयरनेस देंगी। उसके बाद इस अभियान के अंतर्गत एक हेल्पलाइन नंबर और ऐप भी बनाया गया जहां पर वो लड़कियां कंप्लेन फाइल कर सकती हैं। चल अब हम देखने वाले हैं अक्टूबर 4 से लेकर अक्टूबर 10 के जितने भी महत्वपूर्ण राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय Current Affairs हैं उनको। सबसे पहले कौन सा देश वर्ष 2023 में पहली मोटो ग्रैंड प्रिक्स विश्व चैंपियनशिप रेस की मेजबानी करेगा? क्या नाम है? मोटो ग्रैंड प्रिक्स विश्व चैंपियनशिप। ध्यान से सुनना, इसका सही जवाब है जो बुद्ध इंटरनेशनल सर्किट है ग्रेटर नोएडा उत्तर प्रदेश भारत में, तो इसको ये मेजबानी करने का अवसर प्राप्त हुआ। बहुत बड़ी ये न्यूज़ है, बहुत ज़्यादा बड़ी। मैं आपको बता दूं, जो बुद्ध इंटरनेशनल सर्किट है, बुद्ध इंटरनेशनल सर्किट है वो 2011 में इसका उद्घाटन हुआ था और यहाँ पर फार्मूला वन कार रेसिंग, अगर आपने सुना हो F1, formula one car racing 2011 से लेकर 2013 तक हुई, लेकिन उसके बाद विवाद हो गया। 2014 में इस बुद्ध इंटरनेशनल सर्किट को सस्पेंड कर दिया फार्मूला वन ने कि हम यहां पर इंडियन इंडिया में नहीं करवाएंगे बुद्ध इंटरनेशनल सर्किट पे। क्या समस्या हुई? असल में बुद्ध इंटरनेशनल सर्किट बनवाया था जेपी ग्रुप ने। जेपी ग्रुप एक प्राइवेट ग्रुप है और उसने यहां पर लगातार तीन सालों तक एफ वन अलग अलग आयोजन यहां पे करवाए। अच्छा, फिर जेपी ग्रुप को साढ़े तीन सौ करोड़ देने थे फार्मूला वन को, लेकिन जेपी ग्रुप ने जब ये साढ़े तीन सौ करोड़ जेपी ग्रुप देने ही वाला था, उस समय की उत्तर प्रदेश की सरकार, क्योंकि ये जो बुद्ध इंटरनेशनल सर्किट है ग्रेटर नोएडा उत्तर प्रदेश में, उस समय की अखिलेश यादव सरकार ने जेपी ग्रुप को बोला कि आप जो साढ़े तीन सौ करोड़ पेमेंट कर रहे हो, हमको टैक्स भी चाहिए, क्योंकि भाई आपने ये पैसा भारत के अंदर अर्जित किया है तो निश्चित रूप से फार्मूला वन हमको ये टैक्स देगा या आप दोगे, कोई ना कोई हमको देगा। साढ़े तीन सौ करोड़ भारत से आपने बनाए तो कोई ना कोई टैक्स दोगे। जेपी ग्रुप ने बोला भाई मैं तो पैसा दे रहा हूं, जिसने प्रॉफिट बनाया उससे टैक्स लो, तो ये भी बात सही है। फिर अखिलेश यादव सरकार ने फार्मूला वन से बोला आप हमको पैसा दोगे ये साढ़े तीन सौ करोड़ में से टैक्स, उसने देने से मना कर दिया। और इसलिए तब अखिलेश यादव सरकार ने जेपी ग्रुप को जो साढ़े तीन सौ करोड़ जो उनको पेमेंट करनी थी उस पर रोक लगा दी। कुल मिला के जेपी ग्रुप ने फार्मूला वन को साढ़े तीन सौ करोड़ नहीं दिए, क्योंकि फार्मूला वन ने टैक्स देने से मना कर दिया था अखिलेश यादव को, और इसलिए फिर तब से ये पेमेंट नहीं हुई तो फार्मूला वन ने 2014 में सस्पेंड कर दिया, बुद्ध इंटरनेशनल सर्किट पे कोई रेस नहीं होगी। तब से आज तक ये पूरा सूना सूना पड़ा है, पूरा यहाँ पे काम बंद है, मतलब इतना महंगा बना था लेकिन कोई इस्तेमाल नहीं हो पा रहा था। अब अगले साल, अच्छा इसी बीच मैं ये भी बता दूं, 2017 में सुप्रीम कोर्ट ने भी ये बोला कि अखिलेश यादव सरकार ने सही फैसला किया, क्योंकि भारत के अंदर आपने भाई इतना पैसा बनाया तो आपको टैक्स तो देना पड़ेगा, बिना टैक्स दिए थोड़ी ना जा पाओगे। और इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने भी बोला फार्मूला वन को पेमेंट करनी पड़ेगी। खैर फार्मूला वन ने फिलहाल तो पेमेंट करने से मना कर दिया है। यहाँ पे ये बात साफ है कि फार्मूला वन कार रेसिंग अभी तो नहीं हो रही है इंडिया में, लेकिन 2023 से जो मोटरसाइकिल की जो ग्रैंड प्रिक्स होती है, जिसको मोटो जीपी बोलते हैं, वो अब भारत में आयोजित होने वाली अगले साल। तो कार रेसिंग नहीं हो रही है लेकिन मोटो जीपी जरूर हो रही है, बहुत बड़ी खबर है। तो देखो क्या है, मेजबानी कौन करेगा भारत 2023 किसकी, Moto GP moto grand prix. Greater Noida में बुद्ध अंतरराष्ट्रीय सर्किट, निर्माता कौन इसका सर्किट का, ये जेपी ग्रुप है। 2011 में उद्घाटन हुआ था। Moto GP motorcycle road racing events की सबसे बड़ी प्रतियोगिता है ना, बहुत तेजी से चलते हैं। आप देख सकते हो कि उत्तर प्रदेश के जो सीएम साहब हैं योगी साहब, ये यहाँ पे डील करते हुए किससे, मोटो जीपी के अधिकारियों से। नेक्स्ट बात करेंगे, नेक्स्ट देखो वर्ष 2023 में कौन सा देश पंद्रहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता करेगा। ब्रिक्स के बारे में आप सब जानते होंगे, ब्राजील, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका। तो इसकी पूरी बात करें तो 2001 से कहानी शुरू करते हैं। दो में जो गोल्डमैन सैक्स इन्वेस्टमेंट कंपनी, बहुत बड़ी दुनिया की एक इन्वेस्टमेंट कंपनी गोल्डमैन सैक्स, उसके जो समय के चेयरमैन थे जिम ओ नील, उनकी 2001 में एक पब्लिकेशन आई। उसी पब्लिकेशन में सबसे पहले उन्होंने ब्रिक्स शब्द का इस्तेमाल किया। उस टाइम पे उन्होंने इस्तेमाल किया था BRIC, B R I C, Brazil, Russia, India और चाइना, साउथ अफ्रीका नहीं था। तो ये कौन है? ये उभरती हुई जो अर्थव्यवस्था है उस समय की, उस समय उनने उनका नाम दे दिया ब्रिक, उभरती हुई अर्थव्यवस्थाएं। और मैं आपको बता दूं आगे चल के इसमें 2010 में साउथ अफ्रीका भी जुड़ जाएगा, तो ये ब्रिक्स बन गया। और आज की अगर मैं बात करूं तो दुनिया की 41% पॉपुलेशन ब्रिक्स देशों में रहती है, 41 सोचो, और 32% दुनिया की जीडीपी ब्रिक्स देशों से ही है। तो ये कितना बड़ा वैश्विक मामलों में प्रभाव डालता है ब्रिक्स, आप बस इमेजिन कर सकते हो। अब पूरी बात और करते हैं तो संकल्पना किसने की थी? जिम ओ'नील 2001 में। तेजी से आगे बढ़ती हुई अर्थव्यवस्थाओं का ये ग्रुप है। 2009 में सबसे पहले इसका सम्मेलन, जो ब्रिक का सम्मेलन, क्योंकि साउथ अफ्रीका 2010 में जुड़ा, तो शुरू में जब ये ब्रिक था तो ब्रिक का सबसे पहला सम्मेलन रशिया में 2009 में हुआ और 2010 में साउथ अफ्रीका भी इसमें शामिल हो गया। अर्जेंटीना ने भी इसमें शामिल होने के लिए अप्लाई किया, लेकिन फिलहाल वो शामिल नहीं है, लेकिन अप्लाई उसने कर दिया है। खैर, तो अभी कितने देश हैं? पांच ही देश हैं। अच्छा, जो तेरहवां ब्रिक्स सम्मेलन था वो भारत में हुआ। दो, दो हज़ार बाईस में जो फोर्टीन्थ हुआ था वो जून 2022 में चाइना में हो गया। तो 2022 का ब्रिक्स सम्मेलन चाइना में खत्म भी हो गया है, है ना, 2022। जबकि जो पंद्रहवां एडिशन है वो साउथ अफ्रीका में 2023 में होने वाला है, जो हमारा क्वेश्चन था। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या है कि भाई कहां पर आयोजित होगा? तो दक्षिण अफ्रीका में आयोजित होगा। ये हमने देख लिया। ब्रिक्स किसकी बात हो रही है? जो 2023 का जो पंद्रहवां एडिशन होगा उसकी बात हो रही है। चले, हाल ही में जानी मानी शख्सियत हिलेरी मेंटल का निधन हो गया, वे थी। तो हिलेरी मेंटल एक बहुत बड़ी लेखिका थी। ये दुनिया की ऐसी पहली महिला है जिनको दो बार बुकर प्राइज मिला है। बुकर प्राइज नाम से दिख रहा है बुकर, तो बुक, तो बहुत अच्छा जो लेखन करते हैं लोग अंग्रेजी भाषा में, या या तो जो आपने जो भी चीज लिखी है, नोवेल लिखा है, वो या तो इंग्लिश लैंग्वेज में होना चाहिए या इंग्लिश लैंग्वेज में ट्रांसलेटेड होना चाहिए। मतलब आपने अपनी लोकल कोई भाषा में लिखा कोई दिक्कत नहीं, लेकिन ट्रांसलेटेड अगर इंग्लिश में कर दिया है और बहुत अच्छा है तो भी बुकर मिलता है। तो इंग्लिश भाषा में या तो डायरेक्टली लिखा हो या ट्रांसलेटेड इन इंग्लिश हो तो बुकर सम्मान मिलता है। और मैं आपको बता दूं, ये जो मैडम है हिलेरी मेंटल, इनका हाल ही में निधन हुआ है। इनको दो बार बुकर सम्मान मिला है अपनी दो पुस्तकों के लिए। एक है वॉल्फ हॉल और दूसरा है ब्रिंग अप दी बॉडीज। ये दोनों ही पार्ट वन पार्ट टू है, मतलब ये पार्ट वन है वॉल्फ हॉल, उसका ही सेकंड पार्ट, मतलब वॉल्यूम है ना, सीजन जैसे आते हैं ना, जैसे मिर्जापुर का सीजन टू, वैसे ही वोल्फ हॉल का जो सेकंड वॉल्यूम है, जो सेकंड पार्ट है, उसका नाम है ब्रिंग अप दी बॉडीज। इतनी शानदार तरीके से लिखी कि हिलेरी मेंटल जी को इन दोनों के लिए क्या मिला है, बुकर प्राइज मिला है। अच्छा, बुकर प्राइज की क्योंकि मैं बात कर रहा हूं तो मैं आपको ये भी बता दूं, बुकर प्राइज में विजेता तो बहुत बड़ी बात होता है, छियालीस लाख रुपए का सम्मान मिलता है, तो जीतना तो निश्चित रूप से बड़ी बात है, लेकिन नॉमिनेट भी आपका नाम हो जाए ना तो भी बहुत फायदा मिल जाता है। पता है, अगर किसी का बुकर प्राइज में नाम आ जाए, उसकी बुक का नाम आ जाए, उसका नाम आ जाए, तो पता है क्या होता है, इंटरनेशनली उसकी जो सेल होती है बुक की बहुत बढ़ जाती है। इसलिए लोग चाहते हैं नॉमिनेट भी हो जाए भली तो भी बहुत फायदा है। और आपको ये भी बता दूं, दो हज़ार में। तो भाई बहुत अच्छी खबर हुई भारत के लिए। ये है गीतांजलि श्री, 2022 का इंटरनेशनल बुकर प्राइज गीतांजलि श्री को मिला है। गीतांजलि श्री ने लिखी थी एक किताब हिंदी भाषा में, कौन सी भाषा में? हिंदी। उसका नाम है रेत समाधि, और उसको इंग्लिश में ट्रांसलेट किया डेजी रॉकवेल ने, और फिर उसका नया नाम इंग्लिश में हो गया कि टूम्ब ऑफ द सैंड. तो यहां पर मैं आपको दिखा देता हूं रेत समाधि और टूम्ब ऑफ सैंड। तो इसी किताब के लिए मिला है गीतांजलि श्री को 2022 का इंटरनेशनल बुकर प्राइज। ये मई 2022 की घटना है, लेकिन क्योंकि हम लोग बुकर डिस्कस कर रहे हैं तो हम लोग मई 2022 का भी ये फैक्ट ले लेते हैं। पहली बार ऐसा हुआ है कि किसी भारतीय भाषा को मिला है बुकर प्राइज, तो ये बहुत बड़ी घटना। तो भारतीय भाषा में अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार जीतने वाली पहली उपन्यास कौन सी? Tomb of sand. इसका जो ओरिजिनल हिंदी वर्जन था वो क्या था? रेत समाधि। और मैंने आपको बता दिया कि बुकर प्राइज तब मिलता है जब आपने या तो इंग्लिश में लिखा हो या फिर आपने इंग्लिश भाषा में ट्रांसलेट करवा लिया हो। तो टूम्ब ऑफ सैंड ये इंग्लिश वर्जन है किसका? रेत समाधि का। और इसको किसने अनुवादित किया? डेजी रॉकवेल। और हिंदी में किसने लिखा? गीतांजलि श्री। अब सर हमको ये एक बात बताओ कि पैसा किसको मिलेगा? अगर आपने ही किताब लिखी है इंग्लिश में तो, तो कोई ट्रांसलेटर है ही नहीं, तो पूरा 46 लाख आपको मिलेगा। लेकिन अगर आपका ट्रांसलेटर है कोई, आपने किसी और भाषा में लिखी थी, ट्रांसलेटर कोई और है, तो ऑब्वियस सी बात है दोनों शेयर करेंगे। तो यहाँ पर 46 लाख रुपए दोनों ने शेयर किए। नेक्स्ट बात करते हैं, हाल ही में किसे भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद का महानिदेशक नियुक्त किया गया है? तो किसको नियुक्त किया गया है? राजीव बहल साहब को आईसीएमआर का, Indian Council for Medical Research का क्या नियुक्त किया है? महानिदेशक या चेयरमैन नियुक्त किया है। इसकी स्थापना आईसीएमआर की कब हुई थी? 1911 में हुई थी, लेकिन इसका नाम आईसीएमआर जो है, जो आज का नाम है, वो 1949 में पड़ा। हालांकि दोनों तथ्य आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काम के नहीं है। इसका मुख्यालय दिल्ली में है, ये तो मुझे उम्मीद है आपको वैसे भी मालूम होना चाहिए। तो Indian Council for Medical Research का कहाँ है मुख्यालय? तो इसका मुख्यालय दिल्ली में है। और अभी इसके जो नए महानिदेशक बने, कौन बने? राजीव बहल, 3 वर्ष के लिए रहेंगे। तो बस यहाँ पर नाम काम का है राजीव बहल, बाकी एज सच कोई आईसीएमआर में काम की बात अभी नहीं। ये बहुत जरूरी क्वेश्चन है। हाल ही में किस राज्य में देश का पहला हिमस्खलन निगरानी रडार स्थापित किया है? हिमस्खलन है ना, एवलांच। तो क्या होता है कि बहुत कम समय में हम देखते हैं कि जो बड़ी बड़ी जो बर्फ से ढकी हुई चट्टानें जब वो हिलती हैं तो बहुत तेजी से, आपने सुना होगा जो एवलांच होता है, बहुत सारी बर्फ एक साथ नीचे आती है। कई हमारे जवान जो कि सियाचिन वगैरह इलाकों में मौजूद हैं, तो ये बेचारे इसमें बहुत कम समय क्योंकि मिलता है तो ये दब के मर जाते हैं। और कई बार और भी जगह कुछ लोग तो जहाँ पे रहते ही हैं ऐसी जगहों पर, तो उनके लिए भी बड़ी समस्या है। इसलिए अब हमने क्या बना लिया है, पहला एवलांच रडार बना लिया गया है। मात्र 3 सेकंड के अंदर ये इंफॉर्मेशन दे देगा। तो ये आप देख सकते हो, ये आपका एवलांच रडार है, मात्र 3 सेकंड के अंदर ये इंफॉर्म कर देगा आर्मी को कि भाई यहां पर, क्योंकि ये मूवमेंट असल में कॉन्स्टेंटली ट्रेस करता रहता है कि कहां जरा सी भी आइस की मूवमेंट है, और जहां से भी वो मूवमेंट उसको दिखेगी, बर्फ की मूवमेंट दिखेगी, तुरंत इन्फॉर्म कर देगा, जिसकी वजह से लोग वहां से निकल सकते हैं। 3 सेकंड के अंदर ये इन्फॉर्म कर देता है। तो देखो कहां पे इंस्टॉल किया गया है, तो ये सिक्किम में स्थापित किया गया है।
हिमस्खलन एवलांच निगरानी रडार इंडिया का पहला ऐसा रडार है, हर मौसम में कारगर है, ऑल वेदर सोल्यूशन देगा। सिक्किम में स्थापित किया गया। हिमस्खलन के अलावा भूस्खलन यानी लैंडस्लाइड की भी इंफॉर्मेशन देगा, तीन सेकंड के अंदर पता लगाएगा। पंद्रह हजार फीट ऊंचाई पर स्थापित किया। किसने स्थापित किया है? भारतीय सेना और डीजीआरई ने। डीजीआरई क्या है? डीआरडीओ की यूनिट है। डीजीआरई का फुल फॉर्म है defence geo informatics and research establishment. तो इसने और भारतीय सेना ने मिलकर इसको स्थापित किया। लेकिन मेन आंसर क्या है आपका जो दिमाग में रखना है, सिक्किम में पहला एवलांच रडार स्थापित किया गया है। बाल विवाह को मिटाने के लिए अलीवा पहल किस राज्य से संबंधित है? अलीवा पहल ओडिशा राज्य से संबंधित है। सुनिएगा, अलीवा रजिस्टरों को कहते हैं। पहले मैं ये भी बता दूं, ओडिशा ने ठान लिया है कि 2030 तक उसको अपने राज्य से बाल विवाह खत्म करना। कितना अच्छा ठाना है, ऐसा ही होना चाहिए। हर राज्य को ऐसा कोई टारगेट सेटअप करना चाहिए और काम भी करना चाहिए। ओडिशा काम भी कर रहा है। ओडिशा में अलीवा रजिस्टर क्या है सुनना, यहां पे बोला गया है कि जो आंगनवाड़ी कार्यकर्ता हैं वो अपने अपने क्षेत्रों में जितनी भी बच्चियां हैं उनका पूरा डिटेल, उनका नाम, उनका डेट ऑफ बर्थ, उनका आधार कार्ड, उनके पूरी फैमिली में जो लोग हैं सबकी इंफॉर्मेशन, उनका भी आधार कार्ड, सब एक रजिस्टर में मेंटेन करेंगे, जिस रजिस्टर को अलीवा रजिस्टर कह रहे हैं और योजना को भी अलीवा योजना कह रहे हैं। अब होता क्या है, क्यों पूरा मेंटेन कर रहे हैं, दस सालों के लिए रजिस्टर मेंटेन करते हैं हर लड़की के लिए। सुनना, इसमें करते क्या है कि कभी कोई बाल विवाह संबंधित कंप्लेन मिलती है तो पुलिस वगैरह प्रशासन के लोग वहां जाते हैं और वहां पर बहसबाजी होती है। जो पेरेंट्स बोलते हैं भाई जो हमारी लड़की है उसकी आयु हो चुकी है, वो 18 प्लस है, तो हम लोग बिल्कुल लीगली शादी करवा रहे हैं, और प्रशासन के पास वहां प्रूफ नहीं रहता कि यार ये 18 से कम की है, और इसलिए वहां पर कई बार प्रशासन को मुंह की खानी पड़ती है और ये जानते हुए कि लड़की अलग ही छोटी दिख रही है मगर कुछ कर नहीं पाते। लेकिन अब क्योंकि पहले से ही पूरा आप डॉक्यूमेंटेशन, पूरा ही आप वेरिफिकेशन करके रखोगे कि किस लड़की की क्या क्या उम्र है, तो अब जब जाओगे आप कभी बाल विवाह रोकने के लिए तो वहां पर कम से कम लड़की की उम्र कितनी इस पर विवाद नहीं होगा। आपको मालूम है कि हाँ भाई देखो लड़की ये है, इसके पापा का नाम ये है, इसकी फोटो ये, मतलब सब आपके पास जब डेटा होगा तो फिर ऐसी स्थिति में आप बाल विवाह को रोक सकते हो और जो लोग झूठ बोल रहे हैं उन पर कार्रवाई कर सकते हो। चलो नेक्स्ट बात करते हैं। तो देखो ये ओडिशा में शुरू किया गया बाल विवाह को मिटाने के लिए, जो ओडिशा में नयागढ़ जिला है आप देख सकते हो, यहां से इसको शुरू किया गया। जिले में अड़तालीस हजार छह सौ बयालीस किशोरियों की जानकारी अलीवा रजिस्टर में दर्ज की जा चुकी है। अच्छा, उड़ीसा का पहला बाल विवाह मुक्त जिला कौन सा है? गंजाम है, और 2030 तक इनको पूरे राज्य को बाल विवाह मुक्त करना है, ऐसा इन्हें ठाना है। चलो, रुपया व्यापार के लिए भारतीय रिजर्व बैंक की मंजूरी पाने वाला पहला भारतीय बैंक कौन सा है? यूको बैंक है। ध्यान से सुनना, ये बड़ी इंटरेस्टिंग खबर है। तो अब क्या हुआ, रशिया ने यूक्रेन पर हमला किया, उसकी वजह से दुनिया के कई देशों ने रशिया पर प्रतिबंध लगा दिए, उनसे सामान नहीं खरीद रहे, सैंक्शन लगा दिए। अब ऐसे टाइम पर रशिया जो जो कुछ कुछ उसके मित्र देश है उनको बोल रहा है भाई हमसे सामान खरीद लो, क्योंकि उसको भी अपनी अर्थव्यवस्था संभालनी है। तो भारत ने इस मौके का फायदा उठाते हुए इस मौके पर मारा चौका, रशिया को बोला सुनो रशिया, हम तुमसे सामान खरीदेंगे, जैसे हम रशिया से तेल बड़ी मात्रा में लेते हैं, गैस बड़ी मात्रा में लेते हैं, हम लोग खरीदेंगे, लेकिन तुमको हम डॉलर में पेमेंट नहीं करेंगे, हम तुमको भारतीय रुपया में पेमेंट करेंगे, बोलो मंजूर है क्या? अब रशिया से और कोई कुछ खरीद नहीं रहा, तो रशिया ने बोला हाँ मंजूर है। तो अब इसके लिए स्पेशल अकाउंट बनाए गए हैं जिसको कह रहे हैं वोस्त्रो अकाउंट। क्या कहते हैं? वोस्त्रो अकाउंट। तो हो सकता है ये भी एग्जाम में क्वेश्चन आए, वोस्त्रो अकाउंट क्या है?
वोस्त्रो अकाउंट स्पेशल अकाउंट है जो कि इंडिया और रशिया के बीच में बनाए गए हैं। इन अकाउंट में क्या करेगा भारत, जो भी रशिया से खरीद रहा है तो उसको भारतीय रुपए में पेमेंट करेगा और रशिया फिर ये रुपए उसको मिल जाएंगे। अब आप बोलोगे सर इंडिया को इससे क्या फायदा, भाई हमारा डॉलर बच गया। वैसे जो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार है वो डॉलर में होता है, हम किसी को डॉलर देते हैं उससे सामान खरीदते हैं तो हम डॉलर देते हैं, है ना, कोई हमसे खरीदता है सामान तो वो हमको डॉलर देता है, लेकिन हमारा डॉलर हमको बचाना है तो हमने रशिया को क्या बोला, हमने बोला रशिया हम तुमको डॉलर नहीं देंगे, हम तुमको रुपया देंगे, तो हमारा डॉलर बच गया, फॉरेन एक्सचेंज बच गया। अच्छा सर रशिया को तो इसमें नुकसान है, नुकसान कुछ नहीं, देखो सिंपल है, रशिया से सामान हमने खरीद लिया तो कम से कम उनको रुपया तो दिया, डॉलर नहीं दिया, रुपया तो मिला। सर वो इस रुपये का क्या करेंगे, वो इस रुपए से हमसे सामान खरीद सकते हैं कुछ भी, भाई हमारा ओपन मार्केट है, उनके पास अगर रुपया है तो वो भारत से जो चाहे अपनी मन मर्जी का खरीद सकते हैं। तो बस इससे हमको ज्यादा फायदा है कि हमारा डॉलर बच गया और रशिया को कोई नुकसान नहीं, बस उसको ये है कि भारतीय रुपए में अब वो भारत से सामान खरीद सकता है, सिंपल। कुछ समय पहले ये हमने किया था ईरान के साथ भी, ईरान पर भी सैंक्शन लगे हुए हैं तो ईरान से भी हमने तेल खरीदा था, तब भी ये वोस्त्रो अकाउंट बनाए थे। तो सर आपने पहली बार क्यों लिखवाया, जब ईरान से यूको बैंक ने ऑलरेडी ऐसा किया हुआ है तो ये पहली बार क्यों लिखवाया, क्योंकि जब ईरान के साथ वो घटना हुई तो ईरान पर सैंक्शन लगाए तो यूको बैंक ने तब उस समय टेम्पररी बेसिस पर ही किया था, तो तब टेम्पररी बेसिस पर ये वोस्त्रो अकाउंट बनाए थे। अब रशिया के साथ परमानेंटली बना दिया, यानी परमानेंटली ये काम चलता रहेगा और भविष्य में भी कोई भी आएगा तो यूको बैंक के पास ऑलरेडी ये वोस्त्रो अकाउंट है, तो भविष्य में यूको बैंक के पास अब परमानेंट ऐसे अकाउंट है जहां पे भारतीय रुपया में व्यापार किया जाएगा, अब टेम्पररी नहीं है, इसलिए हमने ये बोला परमानेंट बोला, तो आपको भी यूको बैंक दिमाग में रखना है। तो रूस के साथ मिलकर अकाउंट बना है, वोस्त्रो अकाउंट बोलते हैं, भारतीय रुपया में व्यापार किया जाएगा। चलो नेक्स्ट बताता हूं, चर्चा में रहा ऑपरेशन मेघ चक्र किससे संबंधित, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो देखना सीबीआई यानी सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन, तो सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन ने क्या किया, एक बाल यौन शोषण को रोकने के लिए एक ऑपरेशन मेघ चक्र शुरू किया गया है। अब क्या किया सीबीआई ने ऑपरेशन मेघ चक्र के अंदर सीबीआई को असल में इंटरपोल है ना, जो इंटरनेशनल पुलिस है ना, तो वहां से एक संस्था इंटरपोल, उसने सूचना दी कि भाई भारत में चाइल्ड पोर्नोग्राफी यानी बाल यौन शोषण की घटनाएं देखने को मिल रही हैं, मटेरियल बन रहा है, वीडियो बनाई जा रही है बच्चों को, वहां पे उनके साथ फिजिकल सेक्सुअल वायलेंस किया जा रहा है। तो फिर सीबीआई ने क्या किया कि 20 राज्यों में रेड डाली, एक यूनियन टेरिटरी और 20 राज्यों में इनने रेड डाली है ना, एक केंद्र शासित प्रदेश और 20 राज्यों में रेड डाली, जहां पर 5000 लोगों को पकड़ा गया। ये 5000 लोग आप जान के हैरान रह जाओगे अलग अलग देशों के थे, 100 देशों के 5000 लोग थे ये जो कि इन्वॉल्व थे इसमें, और ये लोग बनाते थे इस प्रकार की वीडियो, अपलोड करते थे, शेयर करते थे, तो इसलिए इन लोगों को पकड़ा गया है। और ये जो ऑपरेशन है इसका नाम है ऑपरेशन मेघ चक्र। मैं बता दूं इन लोगों में डर क्यों नहीं है, क्योंकि ये एक एक्ट है, आपने शायद नाम सुना हो पॉक्सो एक्ट। क्या है? POCSO act, protection of children from sexual offences act.
पॉक्सो अधिनियम। इस अधिनियम के अंतर्गत बोला गया है कि तेजी से कार्रवाई होगी, कोई भी बच्चे के साथ अगर कोई यौन शोषण करते हुए पाया जाएगा या करवाते हुए पाया जाएगा तो उस पर तेजी से कार्रवाई होगी, एक साल के अंदर फैसला होगा। लेकिन इतना नहीं हो पा रहा है ना। कठुआ रेप केस इतना मीडिया की लाइमलाइट में रहने के बाद भी 16 महीने बाद उसमें रिजल्ट आया, जबकि पॉक्सो अधिनियम कहता है 12 महीने में, जबकि वो इतना लाइमलाइट में रहा। अब सोचो जो केस होते हैं जो लाइमलाइट में नहीं रहते वहां पर क्या हमारी प्रतिक्रिया होती होगी, वहां पर किस प्रकार का जुडिशियल सिस्टम होगा, कितना स्लो चलता होगा प्रोसेस। मैं आपको बताऊं 90% केस इंडिया में पेंडिंग है जो पॉक्सो एक्ट के अंतर्गत रजिस्टर हुए हैं। तो आप सोचो कि कितना स्लो कार्रवाई है। इसलिए ऐसे लोगों को इतना खौफ निकल जाता है कि जब कुछ हो ही नहीं रहा तो करो, बनाओ ऐसी चीजें। तो बाल यौन शोषण को रोकने के लिए सीबीआई ने ऑपरेशन मेघ चक्र शुरू किया है। सीबीआई यानी केंद्रीय अन्वेषण bureau, central bureau of investigation. मैंने आपको बता दिया डाउनलोड प्लस शेयर को रोकना है। और ऑपरेशन कार्बन 2021 में सीबीआई ने इसलिए शुरू किया था। मैं फिर बोलता हूं, 2021 में सीबीआई ने इस तरह का ऑपरेशन लॉन्च किया था जिसका नाम था ऑपरेशन कार्बन, और अभी क्या नाम है ऑपरेशन मेघ चक्र। दोनों का एम बिल्कुल सेम है। तो जो चाइल्ड पोर्नोग्राफी है, बाल यौन शोषण है, उसको रोकना है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। हाल ही में संपन्न दिलीप ट्रॉफी क्रिकेट टूर्नामेंट 2021-22 का खिताब किसने जीता है? तो जो पश्चिमी क्षेत्र है उसने जीता है। मैं आपको बता दूं दिलीप ट्रॉफी ये भी आ सकता है क्वेश्चन कौन से स्पोर्ट से, कौन से खेल से संबंधित है, क्रिकेट से संबंधित है। और सबसे ज्यादा बार दिलीप ट्रॉफी को जीता है पश्चिमी जोन। पश्चिमी जोन में असल में मुंबई आता है, गुजरात आते हैं, लोग बहुत स्ट्रांग है और इनने ये जीता है। कैप्टन पश्चिमी जोन के कौन है? तो अजिंक्य रहाणे साहब थे। और बेस्ट प्लेयर का दर्जा किसको मिला है, सर्वश्रेष्ठ किसका प्रदर्शन रहा है दुलीप ट्रॉफी में? जयदेव उनादकट का रहा है। ये भी वेस्ट जोन के है ना, तो ये वेस्ट जोन अजिंक्य रहाणे वाली जो टीम है उसके प्लेयर जयदेव उनादकट। अगर क्वेश्चन यह है कि दुलीप ट्रॉफी में सबसे ज्यादा रन, रन किसने बनाए, अब देखो कई बार कुछ चीजें पीडीएफ में नहीं होती, वो टीचर को पढ़ाते पढ़ाते याद आती हैं, तो आपको वीडियो देखना तो पड़ेगा ही, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि पीडीएफ में उस समय याद नहीं आया कि लिखना था, लेकिन बाद में पढ़ाते पढ़ाते याद आया कि यार ये भी होना चाहिए। तो वसीम जाफर ने सबसे ज्यादा दुलीप ट्रॉफी में रन बनाए हैं आज तक, और सबसे ज्यादा विकेट लिए नरेंद्र हिरवानी ने। लेकिन लेकिन अगर इस बार की बात करें 2022 की, वो तो ओवरऑल बात है जितने भी दिलीप ट्रॉफी हुए, लेकिन अगर 2022 की दुलीप ट्रॉफी की बात करें तो जयदेव उनादकट सर्वश्रेष्ठ प्लेयर है, सबसे ज्यादा विकेट लिए, प्लेयर ऑफ द सीरीज ये है। दुलीप ट्रॉफी क्रिकेट टूर्नामेंट है 1961-62 में बीसीसीआई द्वारा शुरू किया गया, यही इनको कंडक्ट करवाते हैं। फाइनल मैच पश्चिमी और दक्षिणी क्षेत्र के बीच में हुआ, जिसमें कौन जीता? पश्चिमी क्षेत्र जीता है। दो सौ चौरानवे रन से इनकी शानदार जीत हुई है। और कप्तान कौन रहे? अजिंक्य रहाणे कप्तान रहे। उप विजेता ऑब्वियसली बात है दक्षिणी क्षेत्र रहा है। तो ये भी हमने अच्छे से देख लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में जारी बत्तीस वैश्विक वित्तीय केंद्र सूचकांक में सूचकांक में कौन शीर्ष पर रहा है? न्यूयॉर्क शीर्ष पर रहा है। देखो क्या बोला हमने, वैश्विक वित्तीय केंद्र सूचकांक यानी ग्लोबल फाइनेंशियल सेंटर इंडेक्स। ध्यान से सुनना, ये जो सूचकांक इसका मतलब क्या, इंडेक्स का मतलब क्या है, ये क्यों बना है? ग्लोबल फाइनेंशियल सेंटर्स असल में दुनिया भर के जो 119 बड़े बड़े ग्लोबल फाइनेंशियल सेंटर हैं उनकी रैंकिंग निकाली गई है, जिसमें न्यूयॉर्क टॉप पर रहा है। अब मैं आपको ये भी बता दूं, ये ग्लोबल फाइनेंशियल सेंटर क्या होता है, मतलब ऐसा गढ़, ऐसा हब जहां पर बड़े बड़े जो फाइनेंशियल, जो वित्तीय संस्थान है वो आते हैं, जैसे बैंक हो गए, है ना, जैसे स्टॉक मार्केट के संस्थान हो गए, वो वहां पर आते हैं और उसके बाद बहुत बड़े स्तर पर लेन देन होती है। तो दुनिया में सबसे बड़े स्तर पर अंतर्राष्ट्रीय या घरेलू जो वित्तीय लेन देन है, ट्रांजैक्शन है, कहां पर हो रही है ऐसा समझो तो न्यूयॉर्क में हो रही है। और इन 119 में सबसे जो इंडिया का जो टॉप आया है वो दिल्ली आया है, दिल्ली के बाद फिर मुंबई है। तो इंडिया के केवल दो ही लोग इस लिस्ट में आए हैं, अड़सठवें स्थान पर है दिल्ली और सत्तरवें स्थान पर है आपका मुंबई। और 119 में से हम लोग के केवल दो ही सेंटर है। एक हमारा है Gujarat international finance tech city, जिसको गिफ्ट बोलते हैं, वो दो तीन सालों के अंदर हमको उम्मीद है कि इस लिस्ट में आ जाएगा। अभी उस पर काम चल रहा है, उसमें और लोग आ रहे हैं, धीरे धीरे इन्वेस्टमेंट हो रही है, निवेश हो रहा है। दो तीन सालों में हमको उम्मीद है कि गिफ्ट भी एक बड़ा ग्लोबल फाइनेंशियल सेंटर बन के उभरेगा, मगर अभी इसमें नहीं है, अभी इंडिया के बस दो ही हैं। सर ये रैंकिंग से फायदा क्या है? ये रैंकिंग वो लोग देखते हैं जो बड़े स्तर पर निवेश करते हैं। जैसे आपको मान लो बहुत पैसा आपके पास, आपको निवेश करना है, तो आप देखोगे कि ग्लोबल फाइनेंशियल सेंटर्स कौन से हैं, तो न्यूयॉर्क नंबर वन पर है। इसके अलावा हम देखते हैं कि न्यूयॉर्क के अलावा लंदन नंबर टू पर है, सिंगापुर नंबर थ्री पर है। तो निश्चित रूप से आप इन्हीं जगहों पे इन्वेस्ट करने का सोचोगे। और अगर आप इंडिया के अंदर निवेश करने का सोच रहे हो तो आप कहां सोचोगे? भाई जाओ इंडिया में जो टॉप है दिल्ली मुंबई, वहां पर निवेश करोगे, और होता ही वहीं पर सबसे ज्यादा निवेश हो रहा है। तो फर्स्ट स्थान पर न्यूयॉर्क है, ये भी मैंने आपको बता दिया है ना। चलें नेक्स्ट बात करें, हाल ही में संन्यास की घोषणा करने वाली झूलन गोस्वामी किस खेल से संबंधित हैं? झूलन गोस्वामी क्रिकेट से संबंधित हैं। इनकी स्टोरी बड़ी जानदार है, बड़ी इंस्पायर करने वाली है। और यहाँ पे एक शब्द है, a blend of sacrifice, hard work and will power. ये शब्द बहुत सही है। क्या शब्द है? Will power. सच में इनका will power निश्चित रूप से जबरदस्त है। मैं आपको बताऊं, थर्टी नाइन ईयर्स की ये एज, थर्टी नाइन, अभी तो इन्होंने रिटायरमेंट लिया है, लेकिन इसी साल जो न्यूजीलैंड में महिला विश्व कप हुआ था उसमें थर्टी नाइन इयर्स की एज में इन्होंने हिस्सा लिया। सोचो, और आप और मैं इतने कम उम्र में थक जा रहे हैं, यहाँ थर्टी नाइन इयर्स की एज में कोई महिला इतना अच्छा प्रदर्शन करती है, सबसे ज्यादा इंटरनेशनल क्रिकेट में विकेट्स इनके। अब आप सोचो, सबसे ज्यादा विकेट इंटरनेशनल क्रिकेट में इनके, ओडीआई में एक दिवसीय मैच में सबसे ज्यादा विकेट इनके। तो एक तो ओवरऑल अगर हम सब ऐड कर दें, यानी सब ऐड कर दें, मतलब ओडीआई, टी ट्वेंटी, टेस्ट सब ऐड कर दो, तो सबसे ज्यादा विकेट इनके तीन सौ तिरपन। और अगर मैं केवल ओडीआई की बात करूं तो भी हाईएस्ट इनके ही है टू फिफ्टी थ्री। मैं आपको ये भी बता दूं, एक समय पर दुनिया की सबसे तेज महिला गेंदबाज थी, एक सौ बीस से एक सौ पच्चीस किलोमीटर पर आवर की स्पीड में गेंदबाजी करती, दुनिया की सबसे तेज महिला गेंदबाज एक समय पर वो थी। लेकिन एज के साथ थोड़ा पेस कम हो गया, लेकिन फिर भी हमने देखा कि इनने विकेट्स अभी भी सबसे ज्यादा हैं। तो वर्ल्ड कप में भी सर्वाधिक विकेट लेने वाली महिला खिलाड़ी हैं, तो वर्ल्ड कप में भी सबसे ज्यादा इनके, ओडीआई में भी सबसे ज्यादा इनके, ओवरऑल भी सबसे ज्यादा इनके। और ये भी बता दूं, महिला अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में भारत का प्रतिनिधित्व करने वाली सबसे उम्र दराज खिलाड़ी, ये तो मैंने बता ही दिया, थर्टी नाइन ईयर्स की एज में। इनसे ज्यादा एज में कोई भी ऐसा व्यक्ति, कोई महिला नहीं है जिसने क्रिकेट में हिस्सा इंडिया में लिया हो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर। ईडन गार्डन स्टेडियम जो कोलकाता में, वहां पे इनके सम्मान में एक पेवेलियन का नाम भी रख दिया गया, बहुत अच्छी बात है भाई, जरूरी भी है रखना क्योंकि ये वहीं से है, वेस्ट बंगाल से, पश्चिम बंगाल से, और बहुत अच्छा प्रदर्शन रहा। अभी इंग्लैंड के साथ ही इन्होंने डेब्यू किया था, पहला मैच खेला था, और अभी जब रिटायर हुए तो इंग्लैंड के साथ ही लास्ट मैच भी खेला, ये भी एक कोइंसिडेंस है, है ना। और हम ये भी देखते हैं कि ये मैच इंडिया जीत भी गई तो बहुत अच्छा इनका फेयरवेल भी हुआ था, इनको गॉड ऑफ, जो गार्ड ऑफ ऑनर है वो भी दिया गया।
इन्होंने अपने कैरियर का पहला और आखिरी मैच इंग्लैंड के खिलाफ खेला था और सर्वाधिक विकेट है इनके, ये दिमाग में रखिएगा। हाल ही में किसे इंडियन न्यूज़पेपर सोसाइटी का अध्यक्ष चुना गया है? तो के राजा प्रसाद रेड्डी को चुना गया है। जो बच्चों को लग रहा है सर आज कुछ ज्यादा क्वेश्चन नहीं हो रहे, हो ही रहे, क्योंकि 4 अक्टूबर से लेकर 10 अक्टूबर का करंट अफेयर है, तो जो भी महत्वपूर्ण चीजें हम सब कर रहे हैं। कुछ कुछ हम लोग ऐसी चीजें भी करते हैं जो कि ऐसा हो कि भाई कोई ऐसा क्वेश्चन हो जो 4 से 10 अक्टूबर का नहीं हो, लेकिन पहले का क्वेश्चन हो, लेकिन हम तब नहीं कवर कर पाए, तो हम उसको भी लेते हैं ताकि बिल्कुल कॉम्प्रिहेंसिव तैयारी हो। तो आपको कुछ और देखने की जरूरत नहीं, बस हमारे current affairs को देखने की जरूरत है। मतलब कहने का यह है कि ऐसा नहीं कि कुछ मिस कर रहे हैं हम लोग, कभी ऐसा हो जाता है कोई क्वेश्चन छूट जा रहा है तो हम लोग उसको नेक्स्ट वीडियो में देख लेते हैं। जैसे कोई ऐसा क्वेश्चन जैसे अटॉर्नी जनरल, अटॉर्नी जनरल की नियुक्ति ये पिछले वीडियो में होना चाहिए, लेकिन नहीं है तो हमने इसमें कवर कर लिया, ठीक है ना। तो कुछ छूट नहीं रहा आपका, तो आपको कुछ परेशान नहीं होना है, बस इधर ध्यान देना। पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप पे उपलब्ध करवा दी जाएगी। हाल ही में किसे इंडियन न्यूज़पेपर सोसाइटी का अध्यक्ष चुना गया है? के राजा प्रसाद रेड्डी को अध्यक्ष चुना गया है। मैं आपको बता दूं, जो इंडियन न्यूज़पेपर सोसाइटी ये एक इंडिपेंडेंट बॉडी है ना, एक स्वतंत्र तरीके से काम करती है। इसके बारे में और मैं आपको बात बताऊं तो ये असल में कुछ नहीं, जो बड़े बड़े जो अखबार हैं, जो मैगजीन जो लोग निकालते हैं, तो ये उनका असल में एसोसिएशन है। और गवर्नमेंट जो कभी कभार जो प्रेस की फ्रीडम लेने का प्रयास करती है, यानी जो प्रेस की स्वतंत्रता है कि ये मत छापो, ये हटाओ, कभी किसी को अरेस्ट कर लेंगे, कभी किसी पे गोलियां भी चलती है पत्रकारों पर, तो इन सब चीज़ों के खिलाफ ये बोलते हैं। कुल मिला के ये ये जो है समाचार पत्र और मैगजीन को प्रोटेक्ट करने वाली, बचाने वाली एक संस्था है जो उन लोगों के द्वारा ही बनाई गई है। और ये सरकार के खिलाफ भी कई बार अपनी बातें रखते हैं कि सरकार आपने इसको यूं क्यों बोला, इस पत्रकार को आपने अरेस्ट क्यों किया, तो उनके खिलाफ भी अपनी बातें रखते हैं। तो ये है इंडियन न्यूज़पेपर सोसाइटी। कुल मिला के इंडियन न्यूज़पेपर्स का आप एक एसोसिएशन मान लो। और इसके अध्यक्ष कौन है? के राजा प्रसाद रेड्डी। 1939 में इसकी स्थापना हुई, लेकिन ये तथ्य काम का नहीं है। क्या काम का है? के राजा प्रसाद रेड्डी इसके नए अध्यक्ष हैं। चले तो हाल ही में किस भारतीय लेखिका को हरमन केस्टन पुरस्कार 2022 दिए जाने की घोषणा की गई है? तो इनका नाम है मीना कंडासामी। तो मीना कंडासामी जी को हरमन केस्टन सम्मान दिया जाएगा। मैं आपको बता दूं, मीना कंडासामी जो है वो काफी विवादों में भी आजकल रहती हैं कहीं ना कहीं, क्योंकि हम देखते हैं कि जाति के जो मुद्दे होते हैं उन पर खुलेआम बोलती हैं, तो कई सारा जो उच्च वर्ग के लोग हैं वो इनको पसंद नहीं करते हैं, है ना, क्योंकि ये ओपनली बोलती हैं और इंटरनेशनली अब इनको एक सम्मान भी बड़ा मिल गया, तो बहुत सारे लोगों को ये बात पसंद नहीं भी आ रही है, क्योंकि वो इनके क्रिटिक हैं, पसंद नहीं कर रहे हैं। हरमन केस्टन एक जर्मन उपन्यासकार और नाटककार थे। हरमन केस्टन के नाम पे ये सम्मान दिया जाता है जो भी अच्छी कविताएं या उपन्यास लिखते हैं, और ये मैडम भी क्योंकि बहुत अच्छी चीजें लिखती हैं इसलिए हमने देखा कि इनको सम्मान ये दिया गया। मीना कंडासामी जाति उत्पीड़न का विरोध अपनी कविताओं के माध्यम से करती हैं, ठीक है, चेन्नई से संबंधित है, भारतीय लेखिका, उन्हें ये पुरस्कार जर्मनी में दिया जाएगा। खैर नेक्स्ट बात करें, जॉर्जिया मेलोनी किस देश की पहली महिला प्रधानमंत्री बनेंगी? अब ये जो खबर है इसने बहुत सारे लोगों को हिलाया, क्योंकि जॉर्जिया मेलोनी जो है वो असल में मुसोलिनी की समर्थक है। अब आप बोलोगे सर मुसोलिनी कौन है, जिन बच्चों को नहीं मालूम, तो जो द्वितीय विश्व युद्ध हुआ उसमें जर्मनी को युद्ध में कुदाने वाला कौन था? एडोल्फ हिटलर। और इटली को कौन कुदाने वाला था? बेनिटो मुसोलिनी। बेनिटो मुसोलिनी और हिटलर दोनों पक्के दोस्त, एक जर्मनी का हेड है और एक इटली का हेड है, और दोनों ने ही मिलकर वर्ल्ड वॉर टू में कुदवाया है अपने अपने देशों को। इनने इटली को कुदवा दिया, उनने जर्मनी को कुदवा दिया। और हमने देखा बेनिटो मुसोलिनी किस प्रकार का व्यक्ति था। जैसे हिटलर था, कोई भी इसके खिलाफ कुछ कह रहा है तो उसको मार दो, कोई दूसरी कोई चीज सुनना पसंद नहीं करेंगे, बस जो मैं कह रहा हूं वो सही है। तो ये तानाशाह थे बेसिकली। और अब हम देख रहे हैं कि यहाँ पे एक मैडम है जो इनकी खुलेआम समर्थक है और ये प्रधानमंत्री इटली की इस महीने बन जाएंगे। अभी बनी नहीं है, बस बनने वाली है, बन जाएंगी, मतलब तय हो गया यही बनेंगी, लेकिन कुछ समय है पूरी फॉर्मेलिटी और पुराना टर्म कंप्लीट हो रहे हैं पुराने लोगों का, फिर ये बन जाएंगी नई प्रधानमंत्री। तो लोग इससे इसलिए डर रहे हैं क्योंकि इनने अपनी स्पीच में खुलेआम कहा है, है ना, क्योंकि ऐसे जो लोग होते हैं ना वो खुलेआम जब वो वोट कैसे पाते हैं, लोग उनको वोट क्यों देते हैं, ये फायदा उठाते हैं लोगों की स्थितियों का। जैसे लोग परेशान हैं, लोगों की जैसे आर्थिक स्थिति ठीक नहीं, तो लोगों को क्या बोलेंगे कि एक विशेष समुदाय है जो तुम्हारी इस स्थिति का कारण है, तो इसलिए तुम हमको वोट दो और इनको हटाओ। जैसे हिटलर ने क्या किया, हिटलर ने जर्मनी के लोगों को बोला कि जो यहूदी हैं वो तुम्हारी परेशानियों का कारण है, तो लोगों ने बोला अच्छा यहूदी परेशानी के कारण है। जर्मन, इसने बोला हिटलर ने, हाँ सारी नौकरियां तुम्हारी वो ले जाते हैं, इनको मारो। तो फिर लोग इकट्ठा हुए, जो जर्मन के, जो ओरिजिनल जर्मनी के लोग हैं वो एकजुट हुए, और फिर इनके साथ यहूदियों के साथ क्या किया गया, क्या किया गया वो पूरी दुनिया जानती है। बस मैं आपको यही समझाना चाह रहा हूं कि ये जो मैडम है जॉर्जिया मेलोनी, ये भी इसी प्रकार की बात करते हुए आई हैं। इन्होंने भी कहा है कि जो बाहर के लोग हैं पूरी नौकरियां खा जा रहे हैं, है ना, इसलिए आप हमको वोट दो। और लोग जब परेशान होते हैं ना तो वो इधर उधर नहीं देखते, वो भी देखते हैं कि हाँ जो भी हमको हमारी परेशानी दूर करेगा, तो वो झांसे में आ जाते हैं और ऐसे लोग फिर जीत जाते हैं। लेकिन लॉन्ग टर्म की बात करें तो ऐसे लोग हमेशा नुकसान ही देते हैं। हिटलर ने भी अंततः जर्मनी को नुकसान ज़्यादा पहुंचाया, फ़ायदा कम किया, और कुछ लोगों के साथ फिर बहुत ज़्यादा बुरा कर दिया जाता है, जैसे यहूदियों के साथ हुआ। तो ये किया जाता है। कई ऐसे लोग होते हैं जो विशेष धर्म को, या हम देखते हैं विशेष धर्म के अलावा विशेष समुदाय को टारगेट करते हैं कि नहीं इसके कारण तुम परेशान हो, और लोग फिर जोश में आके वोट देते हैं। तो इटली की पहली महिला प्रधानमंत्री जॉर्जिया मेलोनी जी होंगी। पार्टी कौन सी इनकी? ब्रदर्स ऑफ इटली इनकी पार्टी का नाम है, और ये समर्थक किसकी है? मुसोलिनी की समर्थक है। हाल ही में किसे भारत का नया अटॉर्नी जनरल नियुक्त किया गया है? तो भारत के नए अटॉर्नी जनरल आर वेंकट रमणी। तो ये बात मैंने आपको पहले भी बताई कि थोड़ी सी पुरानी खबर है, लेकिन हमने इसको इसलिए ले लिया क्योंकि हमने पहली वीडियो में इसको पुरानी वीडियो में कवर नहीं कर पाए थे, तो परेशान नहीं होना है। जो भी अगर हमारा मिस हो जाता है तो हम आगे की वीडियो में उसको डाल देते हैं। तो आर वेंकट रमणी साहब ये सोलहवें अटॉर्नी जनरल या जिनको मैं कहूं कि महान्यायवादी है, तो महान्यायवादी यही है। ये कौन होता है? तो आप मान के चलें कि सबसे बड़ा जो सरकार का वकील होता है, जो केंद्र सरकार के जो सबसे बड़े वकील है, उसको ही बोलते हैं हम अटॉर्नी जनरल। यानी सुप्रीम कोर्ट में केंद्र सरकार को वही रिप्रेजेंट करता है। अब आपने केंद्र सरकार के खिलाफ कोई को, के, केस कर दिया तो मोदी साहब थोड़ी ना जाएंगे भाई डिफेंड करने, ऑब्वियसली बात है उनको वकील जाएगा। तो सबसे बड़ा वकील कौन है? तो अटॉर्नी जनरल सबसे बड़े वकील होते हैं। अभी तक वेणुगोपाल साहब थे, के के वेणुगोपाल, लेकिन एक अक्टूबर 2022 से नई नियुक्ति किसकी हुई है? आर वेंकटरमणी। ये सोलहवें अटॉर्नी जनरल होंगे। अटॉर्नी जनरल भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में मौजूद है? तो अनुच्छेद 76 यानी आर्टिकल 76 में मौजूद है। इनकी नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं। ये first law officer of the country होते हैं, ठीक है। ये पूरा डेटा मैंने आपको बता दिया। तीन साल की अवधि के लिए नियुक्त किए गए हैं। अच्छा, जो पहले प्रथम जो अटॉर्नी जनरल थे उनका नाम क्या है? तो एम सी सीतलवाड़। ये भी एग्जाम में आता रहता है कि फर्स्ट बताओ, फर्स्ट प्रेसिडेंट बताओ, फर्स्ट आपका पीएम बताओ, फर्स्ट अटॉर्नी जनरल बताओ। तो फर्स्ट पर तो आपको निश्चित रूप से फोकस करना है क्योंकि ये डेटा नहीं बदलता है। तो एम सी सीतलवाड़ ये फर्स्ट न्यायवादी, महान्यायवादी अटॉर्नी जनरल मौजूद, ठीक। और उसके बाद अभी कौन है? तो अभी हमने बोल दिया आर वेंकट रमणी साहब। इनसे पहले कौन थे? वेणुगोपाल साहब। चले अब क्वेश्चन ऑफ द डे की बारी है, तो निश्चित रूप से आप इस क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा। ये वही क्वेश्चन है जो हमने पुरानी क्लासेस में जो किए हुए उनमें से एक क्वेश्चन हमने पिकअप किया है। ये निश्चित रूप से आपकी तैयारी को और स्ट्रॉन्ग करेगा जितना आप लिखोगे। अच्छा, भले ही कभी कॉमेंट सेक्शन में आपको, क्योंकि आप वीडियो मान लो लेट देख रहे हो, आपको कॉमेंट सेक्शन में कोई जवाब दिख जाए क्वेश्चन ऑफ द डे का, फिर भी आप अपने लिए लिखो, इसलिए क्योंकि जितना आप लिखोगे उतना लॉन्ग टर्म तक आपके साथ चीज जाएगी। आप बचपन में सुनते थे ना, लिख लिख के याद करो, क्यों बचपन में लोग बोलते थे? इसलिए क्योंकि जब आप लिखते हो तो निश्चित रूप से आप सोच के लिखते हो, जब आप सोच के लिखते हो तो वो ज्यादा लंबे समय तक चीज आपके साथ जाती है, इसलिए आपका सबकॉन्शियस माइंड जो है उसमें वो चीज एंट्री कर जाती है। और भविष्य में मान लो काफी समय तक फिर आपने उस क्वेश्चन पर ध्यान भी नहीं दिया, फिर भी वो आपको याद आ जाएगा कि हाँ यार मैंने ऐसा कुछ पढ़ा है या लिखा है। तो बस वो वाली बात है, इसलिए आप लोग जरूर लिखिएगा। क्वेश्चन देखो, 19 सितंबर 2022 को किसने सैफ महिला फुटबॉल चैंपियनशिप 2022 का खिताब जीता है? तो सैफ महिला फुटबॉल चैंपियनशिप आयोजित हुई, मैंने आपको बताया था कि छठवां एडिशन हुआ, इससे पहले पांच एडिशन हो चुके हैं। पांच पहले के जो एडिशन है वो भारत ने जीते, और जो छठवां एडिशन है वो किसने जीता आपको बताना है। क्या वो बांग्लादेश ने जीता, क्या नेपाल ने जीता, क्या श्रीलंका ने जीता, क्या भारत ने जीता? यही आपको बताना है कि जो छठवां सैफ फुटबॉल, जो महिलाओं का फुटबॉल कॉम्पिटिशन है वो किसने जीता है। मैंने आपको बड़ा डिटेल में करवाया था, तो बिल्कुल इसका आप लोग जवाब दीजिएगा। चलो, तो यहाँ पे अब हमने अपनी क्लास को वाइंड अप करना है, लेकिन हम लोग वाइंड अप करने से पहले एक बार तेजी से आज के जितने क्वेश्चन हैं उनको रिवाइज कर लें, फिर हम लोग क्लास को खत्म कर देंगे, ठीक है ना। तो Current Affairs 4 अक्टूबर से लेकर 10 अक्टूबर तक की कहानी हम लोग देख लेते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन, कौन सा देश वर्ष 2023 में पहली मोटो ग्रैंड प्रिक्स विश्व चैंपियनशिप रेस की मेजबानी करेगा? तो कौन करेगा? भारत करेगा, ये हमने बात कर ली थी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो हमारा क्या था, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये था कि वर्ष 2023 में कौन सा देश पंद्रहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता करेगा? तो दक्षिण अफ्रीका 2023। 2022 की किसने की? चीन ने, है ना, वो हो गई जून में। 2021 की भारत ने की थी, तो ये भी हमने क्वेश्चन देख लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन को रिवाइज करते हैं। हाल ही में जानी मानी शख्सियत हिलेरी मेंटल का निधन हो गया, वे कौन थी? वे लेखिका थी। इनको ये पहली महिला है जिनको दो बार बुकर सम्मान से सम्मानित किया गया है। और इस साल का बुकर प्राइज किसको मिला है 2022 का? गीतांजलि श्री को, है ना, टूम ऑफ सैंड यानी रेत समाधि के लिए। हाल ही में किसे भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद का महानिदेशक नियुक्त किया गया? राजीव बहल साहब को नियुक्त किया गया है, ये भी हमने देख लिया था। हाल ही में किस राज्य में देश का पहला हिमस्खलन निगरानी रडार स्थापित किया गया? सिक्किम में स्थापित किया गया है, है ना। एवलांच और जो लैंडस्लाइड है यानी भूस्खलन, हिमस्खलन, इसकी सूचना तीन सेकंड के अंदर अंदर दे देता है ना, तीन सेकंड लेता है उसके बाद ये सूचना दे देता है। इससे कई जानें हम बचा सकते हैं अपने जवानों की और लोगों की। बाल विवाह को मिटाने के लिए अलीवा पहल किस राज्य से संबंधित है? ओडिशा ने अलीवा रजिस्टर, जहां पे किशोरियों का पूरा डेटा, उनकी एज, उनके परिवार का डेटा, ये सब मौजूद होता है ताकि बाल विवाह रोके जाए। उड़ीसा का 2030 का टारगेट है, 2030 तक उसको बाल विवाह खत्म करने। रुपया व्यवहार के लिए भारतीय रिजर्व बैंक की मंजूरी पाने वाला पहला भारतीय बैंक कौन सा है? यूको बैंक है। वोस्त्रो अकाउंट बनाए गए हैं यूको बैंक के द्वारा, जिसमें भारत और रशिया जो है वो ट्रेड करेंगे, भारतीय रुपया में ही हमको पैसा देना है रूस को। ये हमारे लिए बड़ी फायदेमंद चीज है, हमारा डॉलर बच जाएगा। चर्चा में रहा ऑपरेशन मेघ चक्र किससे संबंधित है? बाल यौन शोषण से संबंधित है और सीबीआई ने इसको शुरू किया है बाल यौन शोषण को रोकने के लिए। नेक्स्ट बात करें, दिलीप ट्रॉफी क्रिकेट टूर्नामेंट का खिताब किसने जीता है? पश्चिमी क्षेत्र ने जीता है। सबसे सफल दिलीप ट्रॉफी में यही रहा है, उन्नीस बार ये टाइटल जीत चुका है। उप विजेता कौन रहा? दक्षिणी जोन रहा। और जो पश्चिमी जोन है उसके कैप्टन कौन है? अजिंक्य रहाणे। और सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किसने किया है पूरी सीरीज में? प्लेयर ऑफ द सीरीज कौन है? जयदेव उनादकट, जो बॉलर है। हाल ही में जारी बत्तीसवें वैश्विक वित्तीय केंद्र सूचकांक में कौन शीर्ष पर है? न्यूयॉर्क। और इंडिया के दो ही शहर हैं, दिल्ली और मुंबई। हाल ही में संन्यास की घोषणा करने वाली झूलन गोस्वामी कौन से खेल से संबंधित है? ये क्रिकेट से संबंधित है। वर्ल्ड कप में भी इस साल उन्होंने हिस्सा लिया था थर्टी नाइन ईयर्स की एज में। सोचो। हाल ही में किसे इंडियन न्यूज़पेपर सोसाइटी का अध्यक्ष चुना गया? तो के राजा प्रसाद रेड्डी को चुना गया। ये जो प्रेस की स्वतंत्रता है उसको बचाए रखने में भूमिका निभाते हैं। हाल ही में किस भारतीय लेखिका को हरमन केस्टन पुरस्कार 2022 दिए जाने की घोषणा की है? मीना कंडासामी को ये देने की घोषणा की है। ये जर्मनी के उपन्यासकार थे, उनके ही नाम पे ये अवार्ड दिया गया। और ये मैडम जो है ये चेन्नई से हैं, ये भी हमने बात कर ली थी। नेक्स्ट बात, जॉर्जिया मेलोनी किस देश की पहली महिला प्रधानमंत्री बनेगी? ये इटली की पहली महिला प्रधानमंत्री बनेगी। दुनिया क्यों डरी हुई है? क्योंकि ये मुसोलिनी की खुलेआम समर्थन करती हैं। हाल ही में किसे भारत का नया अटॉर्नी जनरल नियुक्त किया गया है? तो आर वेंकट रमणी साहब को भारत का नया यानी सोलवा अटॉर्नी जनरल नियुक्त किया गया। इससे पहले वेणुगोपाल साहब थे। पहले अटॉर्नी जनरल का नाम क्या था? एमसी सीतलवाड़। कौन से अनुच्छेद के अंदर अटॉर्नी जनरल की नियुक्ति होती है? अनुच्छेद छिहत्तर। चलें फिर क्वेश्चन ऑफ द डे का तो जवाब आपको देना ही है, सैफ महिला फुटबॉल चैंपियनशिप। चल, तो मुझे उम्मीद है आपको क्लास अच्छी लगी होगी। पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी। अगर आपको क्लास अच्छी लगी तो बिल्कुल कमेंट बॉक्स में बताइएगा आपको क्लास कैसी लगी, कोई सजेशन, कोई फीडबैक, इंप्रूवमेंट हो तब भी बताइएगा। मुझे उम्मीद है आपको क्लास अच्छी लगी होगी। तो चले फिर हम लोग मुलाकात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में करंट अफेयर सीरीज को कंटिन्यू रखते हुए। तब तक के लिए क्लास को वाइंड अप करते हैं। आप सभी बच्चे जा सकते हो। Okay, bye bye, thank you, tata, see you again.